Trust me, professional and killer level video editing के लिए सिर्फ तुम्हारा मोबाइल ही काफ़ी है। अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं हो रहा है तो ये देख लो। एक अच्छा वीडियो एडिटर बनने के लिए ज़रूरत पीसी या प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर्स की नहीं बल्कि स्किल्स की होती है। और इन्हीं एडिटिंग स्किल्स को डे बाय डे मैंने इंप्रूव किया है चार सौ से भी ज़्यादा वीडियोस एडिट करके, वो भी सिर्फ एक ही मोबाइल पर। तो ये वीडियो में मैं तुम्हें वो बातें और टेक्निक्स बताऊंगा जिनको मैं अपने एडिट्स में फॉलो करता हूँ और एक ऐसा आउटपुट निकालता हूँ जिस पर तुम्हारे प्यारे कमेंट्स कुछ ऐसे आते हैं। तो रेडी हो जाओ फॉर those secrets जो तुम्हें कोई अपने पेड कोर्स के अंदर भी नहीं बता पाएगा। So this is step to step guide for making your edits like a killer. तो हाँ, अब क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में ये आता है कि मैंने ये प्रीव्यू कौन से ऐप पर एडिट किया है। चलो मैं तुम्हें दो ऑप्शन देता हूँ, बताओ इन शॉर्ट या काइन मास्टर। ऑब्वियसली यार इन शॉर्ट तो नहीं, तो फिर क्या काइन मास्टर? ना, तो किस पे? So this preview edited on <laughs> नहीं सुना, कैपकट। अब चाहो तुम एडिटिंग ऐप पूरी दुनिया का बेस्ट ही क्यों ना ले लो, अगर तुम्हें यही नहीं पता कि एडिट एंड रिकॉर्ड करना कैसे तो यार क्या ही कर पाओगे। यूजुअली मैं तो ये स्टेप फॉलो करता हूँ जिससे एक इंसेन लेवल का आउटपुट निकाल पाता हूँ। तो इन स्टेप को ध्यान से देख लो भाई, क्योंकि ये नॉलेज जो मैं अब तुम्हारे साथ शेयर करने वाला हूँ ये तुम्हें पूरे वाईटी पर देखने को नहीं मिलेगी। Opening up with step one, how to record and edit voice over. मैं तो मैक्सिमम टाइम अपने सारे वीडियोस के लिए वॉइस ओवर कैपकट में ही रिकॉर्ड कर लेता हूँ। तो तुम सबसे पहले आकर अपना वॉइस ओवर रिकॉर्ड कर लो एंड उसमें जो भी ब्रीदिंग एंड अननेसेसरी पार्ट है उनको रिमूव कर लो। इतना करने के बाद इसको गैलरी में एक्सपोर्ट कर लो। Then बारी आती है अपने वॉइस को क्रिस्प एंड क्लियर बनाने की। जो अभी हमने कैपकट से वीडियो फाइल एक्सपोर्ट की है ना, उसको ऑडियो फॉर्मेट में कन्वर्ट करना होगा, जो कि तुम video to M P three app के थ्रू जस्ट वन क्लिक में ही कर सकते हो। तो फाइनली अब वॉइस ओवर को एडिट करते हैं। चलो मैं तुम्हें लाइव the best settings बताता हूँ for making your voice deep, crisp and clear. तो मैं यूज कर रहा हूँ लेक्सिस, तुम भी यही यूज कर लो, मोबाइल के लिए बढ़िया है। तो सबसे पहले यहाँ अपनी ऑडियो फाइल को इंपोर्ट कर लो। Then in three dots पर क्लिक करके इफेक्ट्स में जाकर नॉइज रिडक्शन को टैप कर दो। फिर तुम्हारे सामने कुछ सेटिंग्स आ जाएंगी जिनके थ्रू तुम अपने बैकग्राउंड नॉइज को कंट्रोल कर सकते हो। अब चाहो तो थोड़े बहुत चेंजेस कर सकते हो, लेकिन भाई मैं तो बाय डिफॉल्ट ही रख रहा हूँ। नॉइज को खत्म करने के बाद आ जाओ इफेक्ट्स में दोबारा, फिर यहाँ पर क्लिक कर दो एम्पलीफायर या इक्वलाइजर पर। फिर तुम्हारे सामने आएंगे ये कुछ सेटिंग्स। तुम्हारे राइट साइड में है ट्रेबल, जिसको इंक्रीज करने से तुम्हारी ऑडियो में सेपरेशन इंक्रीज होगा, जिससे तुम्हारी ऑडियो क्रिस्पी लगेगी। लेफ्ट साइड में है बेस, जिससे तुम्हारी वॉइस डीप एंड बेसी लगेगी। तो मेरी वाली सेटिंग का स्क्रीन सेटिंग यार, कहने का मतलब यह है कि तुम मेरी ऑडियो सेटिंग्स का स्क्रीनशॉट ले लो एंड देख लो कि तुम्हारी ऑडियो पर ये सूट कर रही है या नहीं। अगर नहीं तो तुम थोड़ा बहुत अपने डिजायर के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो, क्योंकि ज़रूरी नहीं हर किसी पर मेरे सेटिंग सूट करें, कोज भाई सबकी वॉइस अलग अलग होती है। जब तुम इतना कर लो तो एक फाइनल स्टेप और कर लेना। इसको यार अक्सर लोग छोड़ देते हैं, बट ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, that is normalise. And अब तुम अपनी वॉइस ओवर में डिफरेंस देख सकते हो।
एक अच्छा वीडियो एडिटर बनने के लिए ज़रूरत पीसी या प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर्स की नहीं। एक अच्छा वीडियो एडिटर बनने के लिए ज़रूरत पीसी या प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर्स की नहीं। फाइनली अब crisp and clear voice over तो रेडी है, तो अब बारी आती है असली मैजिक ऐड करने की, that is visual. यार ये वॉइस टाइप है जिसमें तुम लोग लिटरली हक देते हो और तुम्हारी वीडियो बिल्कुल अनप्रोफेशनल लगती है। अगर दो हज़ार तेईस में तुम्हारा ध्यान इन चीज़ों पर नहीं है तो भाई तुम्हारा यूट्यूब पर ग्रो हो पाना बहुत ही मुश्किल है। मेरा एम हर वीडियो को एडिट करते वक्त सिर्फ यही रहता है कि मैं अपनी वीडियो को एक क्लीन और एक प्रोफेशनल वाइब दे पाऊँ, ताकि व्यूअर को ये लगे कि वो एक बड़े मिलियन वाले यूट्यूबर की वीडियो देख रहा है। और ये मैं कर भी पाता हूँ cause I have lot of experience of material selection. चलो बताता हूँ। तुम लोग जो सबसे ज्यादा गलती करते हो that is colour combination and font selection. For example तुम ये देख सकते हो and the other side this one. अब तुम बताओ कौन सा ज्यादा क्लीन एंड प्रोफेशनल लग रहा है। ऑब्वियसली भाई दूसरा वाला, क्योंकि I use here a bold bright text and dark background. तुम इसका अपोजिट भी कर सकते हो तब भी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इस पर कोई बात नहीं करता, but it should be a step one of your editing learning. ये एक मेन पॉइंट है, इसको दिमाग में डाल लो। चलो मैं तुम्हें अपना वीडियो ब्रेकडाउन करके बताता हूँ कि तुम कैसे अपने लिए एक तगड़ा वीडियो एडिट कर सकते हो। तो कैपकट में आ जाओ, ये एक ऑनलाइन एडिटिंग ऐप है, तो अपना नेट ऑन रखना और साथ में वी पी एन भी। अपनी ऑडियो को इंपोर्ट कर लो एंड अगर लाउडनेस कम है so increase it to around one fifty. अब इस प्लस आइकॉन से तुम बैकग्राउंड ऐड कर लो। मेरे पास कई सारे सेक्सी मोशन बैकग्राउंड हैं तो मैं उनमें से कुछ इंपोर्ट कर लेता हूं। एंड I know तुम्हारे पास ये यूनिक बैकग्राउंड्स नहीं होंगे और तुम अगर इन्हें डाउनलोड करने जाओगे भी तो भाई नहीं मिलेंगे, बहुत टाइम खराब होगा क्योंकि जो चीज़ चाहिए वो नहीं मिलती। इसीलिए आगे वीडियो में मैं तुम्हें सारा मटेरियल और एलिमेंट्स प्रोवाइड करा दूंगा, including five hundred plus premium fonts, premium backgrounds, music and sound effects. मैंने इतने सारे यूनिक एलिमेंट्स को ढूंढने में सालों लगाए हैं जो तुम्हें जस्ट इजीली मिल जाएंगे, तो ऐश करो। So here I imported backgrounds and अभी इनमें वो मजा नहीं आ पा रहा है जो मुझे चाहिए, तो इसको थोड़ा सा और इनहेंस करने के लिए I will add some effects और ओवरलेस। तो वीडियो इफेक्ट्स पर क्लिक कर दो, इधर तुम्हें बहुत सारे वीडियो इफेक्ट्स मिल जाएंगे जिनको तुम यूज करके अपनी फुटेजेस को यूनिक बना सकते हो। So I am adding here this edge glow effect और ऐसे ही तुम कई सारे वेरिएशंस के साथ खेलकर अपने वीडियो को डायनेमिक एंड डिफरेंशिएट कर सकते हो। जहां तक तुम्हें ये इफेक्ट चाहिए इसको वहां तक ड्रैग कर दो, जैसा कि मैं कर रहा हूं। अगर तुम्हारे अंदर भी मेरी तरह परफेक्शन का कीड़ा है तो भाई तुम एडजस्टमेंट सेटिंग्स में आकर भी थोड़ा बहुत खेल सकते हो। तो मैं यहाँ अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग थोड़े बहुत इफेक्ट्स और ऐड कर रहा हूँ। एक काम करूंगा, जितनी भी वीडियो इफेक्ट मैं इस वीडियो में यूज करने वाला हूँ सभी के नाम मैं तुम्हें कमेंट में बता दूंगा। So background are ready now. तो अब ऐड करते हैं ट्रांजिशन। तो ट्रांजिशन ऐड करने के लिए तुम्हें इस वाले आइकॉन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद तुम्हें बहुत सारी वैरायटी मिल जाएगी। मेरा एक फेवरेट ट्रांजिशन है that is camera flash, जो तुम इजीली यहाँ से बना सकते हो।
लाइट सेक्शन से तुम ये वाला इफेक्ट चूज कर लो, then उसकी स्पीड को कम कर दो और तुम्हारा ट्रांजिशन रेडी है। ठीक ऐसे ही तुम कोई भी ट्रांजिशन दो क्लिप्स के बीच में क्रिएट कर सकते हो। तो अब तक हमने वॉइस ओवर, बैकग्राउंड और ट्रांजिशन इन तीनों ही काम को कर दिया है। तो एक छोटा सा डेमो देख लो। एक अच्छा वीडियो एडिटर बनने के लिए ज़रूरत पीसी या प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर्स की नहीं बल्कि स्किल्स की होती है। और इन्हीं एडिटिंग स्किल्स को डे बाय डे मैंने इंप्रूव किया है चार सौ से भी ज़्यादा वीडियोस एडिट करके, वो भी सिर्फ एक ही मोबाइल पर। तो ये वीडियो में मैं तुम्हें वो बातें और टेक्निक्स बताऊंगा जिनको मैं अपने एडिट्स में फॉलो करता हूँ और एक ऐसा आउटपुट निकालता हूँ जिस पर तुम्हारे प्यारे कमेंट्स कुछ ऐसे आते हैं। तो रेडी हो जाओ फॉर those secrets जो तुम्हें कोई अपने पेड कोर्स के अंदर भी नहीं बता पाएगा। So this is step to step guide for making your edits like a killer. जब तुम अपने वॉइस ओवर, बैकग्राउंड और ट्रांजिशन को आपस में सिंक कर लो तब बारी आती है important and time taking process की, that is captions and images, जिसके साथ खेलकर हम वीडियो को और भी ज़्यादा यूनिक एंड एंगेजिंग बनाएंगे। कैपकट में ऑटो कैप्शंस का ऑप्शन तो है लेकिन भाई वर्क नहीं करता है, तो ये हमें मैनुअली ऐड करना पड़ेंगे। एक अच्छा वीडियो एडिटर बनने बनने जहां तुम्हारा सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है वहां पोस्ट करके टेक्स्ट ऐड कर दो। तुम्हें इसके अंदर कई सारे फॉन्ट के ऑप्शंस मिल जाएंगे, तुम्हें जो भी पसंद आता है वो सिलेक्ट कर लो। मैं कहूंगा बोल्ड स्टाइल के साथ जाओ, बढ़िया रहता है। तो मैं यहाँ अपना टेक्स्ट ऐड कर रहा हूँ that is बनने के लिए। अगर तुम चाहो तो अपना वर्ड बाय वर्ड भी कर सकते हो। मुझे यहाँ टाइप राइटिंग एनिमेशन देना है, that's why मैं यहाँ पर पूरी लाइन लिख रहा हूँ। तुम जो भी कलर अपने कैप्शन को देना चाहते हो वो कलर दे दो। फॉन्ट स्टाइल में यूज कर रहा हूँ ड्रूक व्हाइट। तुम चाहो तो और भी ज्यादा यहाँ पर ऑप्शन हैं बोल्ड स्टाइल के, तुम वो भी ट्राई करके देख सकते हो। तो इधर मैं रेड कलर की शेडो दे रहा हूँ जिसमें ओपेसिटी बिल्कुल इंक्रीज कर दूंगा और ब्लर को बिल्कुल जीरो और डिस्टेंस थोड़ी सी बढ़ाऊंगा। तो अब डिजाइन तो रेडी है, अब दूसरा टेक्स्ट ऐड करते हैं।
के लिए बनने के लिए ज़रूरत ज़रूर ज़रूर
जहां हमारा नेक्स्ट वर्ड स्टार्ट हो रहा है वहां एक कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद जो भी तुम्हारा टेक्स्ट या फिर कैप्शन है उसको यहाँ पर तुम आकर एडिट कर दो। तो मेरा यहाँ पर है ज़रूरत, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ। तो अब यहाँ एनिमेशन ऐड कर देते हैं। तो इसके लिए मैं अपने टेक्स्ट पर क्लिक करूंगा, then animation में आ जाऊंगा। यहाँ पर भी एनिमेशन की काफ़ी ज़्यादा वैरायटी तुम्हें मिल जाएगी। तो मैं यहाँ पर देना चाहता हूँ टाइप राइटिंग एनिमेशन, जो कि ये रहा।
बनने के लिए
इसकी एनिमेशन स्पीड को सेंटेंस की स्पीड के अकॉर्डिंग सेट कर देंगे। फर्स्ट टेक्स्ट तो रेडी है, अब सेकंड टेक्स्ट को देखते हैं।
किसी या
तुम यहाँ देख सकते हो कैप्शन की लेंथ काफ़ी ज़्यादा है, तो इसको सबसे पहले कट कर देंगे एंड राइट पार्ट डिलीट कर देंगे। फिर इसको एक आउट एनिमेशन दे देंगे जिससे ये ट्रांजिशन के साथ ब्लेंड हो जाएगा, पता नहीं चलेगा। तो यहाँ फेड एनिमेशन सेलेक्ट करके इसकी स्पीड को कम कर देता हूँ एंड अब तुम देख सकते हो।
ज़रूरत एडिटर बनने के लिए ज़रूरत पीसी या
सेम यही मेथड को फॉलो करके तुम पूरी वीडियो में कैप्शन डाल सकते हो। अलग अलग कलर्स, एनिमेशंस और फॉन्ट स्टाइल के साथ खेलकर तुम तगड़े टेक्स्ट बना सकते हो, जैसा कि मैंने किया है, जो कि तुम टाइमलाइन को देखकर इजीली समझ सकते हो।
बनने के लिए ज़रूरत पीसी या प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर्स की नहीं बल्कि स्किल्स की होती है। और इन्हीं एडिटिंग स्किल्स को डे बाय डे मैंने इंप्रूव किया है चार सौ से भी ज़्यादा वीडियोस एडिट करके, वो भी सिर्फ एक ही मोबाइल पर। तो ये वीडियो में मैं तुम्हें
इस वाले कैप्शन को तुम देख सकते हो, मैंने यहाँ पर कलर कॉम्बिनेशन बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग किया और एनिमेशन भी मैंने यहाँ पर कुछ हटके दिया है, जो कि तुम्हें कैपकट के अंदर मिल जाएगा। और फॉन्ट स्टाइल मैंने यहाँ पर ये वाला सेलेक्ट किया है, जो कि तुम भी इजीली कर सकते हो। मैं अपने सेकंड टेक्स्ट में एक चीज़ और ऐड कर रहा हूँ, that is की फ्रेमिंग, एंड इसकी हेल्प से मैं क्विक जूम इफेक्ट बनाऊंगा। तो टेक्स्ट की स्टार्ट में मैंने एक पॉइंट ऐड कर दिया एंड थोड़ी दूरी पर एक और, और अब टेक्स्ट को जूम कर देता हूँ, जिससे मुझे क्विक जूम इफेक्ट मिल जाएगा, जो कि तुम देख सकते हो।
बनने के लिए ज़रूरत पीसी या
ठीक ऐसे ही तुम की फ्रेमिंग टूल का यूज़ करके किसी भी एलिमेंट के अंदर मूवमेंट ऐड कर सकते हो। तो ये सारी कहानी रही विजुअली आग लगाने की, लेकिन अभी भी इस आग में वो मज़ा नहीं है। तो इसको और मज़ेदार बनाने के लिए हम इस पर लगाएंगे म्यूजिक एंड साउंड इफेक्ट्स का तड़का। ट्रस्ट मी, ये पॉइंट तुम्हारी पूरी वीडियो की वाइब को पलट के रख देगा। तो मैं तुम्हें वीडियो पहले ही दिखा देता हूँ कि साउंड इफेक्ट्स के बिना कैसा लग रहा है।
एक अच्छा वीडियो एडिटर बनने के लिए ज़रूरत पीसी या प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर्स की नहीं बल्कि स्किल्स की होती है। और इन
वीडियो विजुअली तो काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक लग रहा है, बट साउंड्स में उतना मज़ा नहीं आ पा रहा है। एंड इसी को एक इम्पैक्टफुल वाइब देने के लिए मैं यहाँ ऐड करने वाला हूँ कुछ यूनिक साउंड इफेक्ट्स। तो मैं यहाँ टेक्स्ट पर एक डिजिटल टाइपिंग साउंड इफेक्ट देना चाहता हूँ। अपनी फाइल में जाऊँगा एंड यहाँ पर जो मेरे पास साउंड इफेक्ट है उसको सर्च करके उठा लूँगा।
बनने के लिए ज़रूरत
अब इसको ठीक से टेक्स्ट एनिमेशन के साथ सिंक कर लेते हैं। एनिमेशन के साथ साउंड का एंडिंग पार्ट काफ़ी अच्छा मैच कर रहा है, तो इसके बीच में एक कट लगाकर जो साउंड का स्टार्टिंग पार्ट है उसको डिलीट कर देते हैं एंड इसके लाउडनेस को कम कर देते हैं।
बनने के लिए ज़रूरत
जहां तक टेक्स्ट का एनिमेशन जा रहा है वहां तक मैं साउंड को रखूंगा, बाकी का डिलीट कर दूंगा। तो पहले टेक्स्ट को साउंड इफेक्ट तो दे दिया है, ठीक ऐसे ही हम दूसरे वाले टेक्स्ट को भी साउंड इफेक्ट दे देते हैं। अब ये साउंड इफेक्ट तुम्हें इजीली कैपकट के अंदर ही मिल जाएगा, that is rapid switch. तो इसको ले लेता हूँ एंड इसको अपने टेक्स्ट के टाइमिंग के अकॉर्डिंग सेट कर देता हूँ
बनने के लिए ज़रूरत
और इसकी लाउडनेस भी थोड़ी सी कम कर देते हैं। अब ऐसे ही साथ में ट्रांजिशन को भी साउंड इफेक्ट दे देते हैं। तो मैं यहाँ पर ऐड करने वाला हूँ कैमरा फ्लैश साउंड इफेक्ट। तो सर्च कर लेता हूँ अपनी फाइल में आकर और ये साउंड इफेक्ट को मैं ले लेता हूँ एंड इसकी टाइमिंग के अकॉर्डिंग इसको सेट कर देता हूँ एंड बाकी का पार्ट डिलीट कर देते हैं। अब तुम देख सकते हो।
एडिटर बनने के लिए ज़रूरत पीसी या प्रीमियर प्रो जैसे
एंड ठीक ऐसे ही मैं यहाँ पर जो प्रीमियर प्रो का पीएनजी है इस पर भी साउंड इफेक्ट देना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैं ऐड करूँगा डीप वॉइस साउंड इफेक्ट, जो तुम्हें इजीली कैपकट के अंदर मिल जाएगा।
तो ठीक इसी मेथड को फॉलो करके तुम अपने पूरे वीडियो में एलिमेंट्स पर साउंड इफेक्ट लगा सकते हो। जितनी ज़्यादा डिटेल में तुम साउंड इफेक्ट्स लगाओगे उतने ही अच्छे तुम्हें रिजल्ट्स मिलेंगे। भले यार टाइम तो जाएगा ही, लेकिन जब रिजल्ट्स निकल कर आते हैं तो भाई सुकून मिलता है। तो मैं तुम्हें अभी म्यूजिक लगाकर और दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद मैं तुम्हें पूरी ऑडियो टाइमलाइन दिखा दूंगा, जिसके बाद तुम्हें पता लग जाएगा कि मैंने कौन कौन सी जगह पर कौन कौन से साउंड इफेक्ट्स को यूज़ किया है। जो भी म्यूजिक तुम अपनी वीडियो में लगाना चाहते हो वो आकर तुम सिलेक्ट कर लो। तो मैं यहाँ पर एक एनर्जेटिक म्यूजिक यूज़ कर रहा हूँ, तो उसको मैं उठा लेता हूँ एंड इसके स्टार्टिंग पार्ट को डिलीट कर देता हूँ ताकि ये विजुअल्स के साथ अच्छे से सिंक हो जाए, और इसकी लाउडनेस को भी कम कर देता हूँ ताकि मेरा वॉइस ओवर क्लियरली सुनाई पड़े। तो इस वाले पार्ट पर मैं चाहता हूँ म्यूज़िक ना रहे, तो बाकी का म्यूज़िक मैं कट करके डिलीट कर दूंगा। एंड थोड़ा आगे ले जाकर यहाँ पर एक दूसरा नया म्यूज़िक लगाऊंगा जो कि वायलिन म्यूज़िक है जो मेरे पास पड़ा हुआ है। एंड जो तुमने कमेंट सेक्शन वाला पार्ट देखा होगा, मैं चाहता हूँ कि वहाँ पर भी म्यूज़िक ना रहे, तो वहाँ पर भी मैं कट लगा कर डिलीट कर देता हूँ। एंड अगेन मैं यहाँ पर एक डिफरेंट म्यूज़िक यूज़ करने वाला हूँ, तो उसको भी उठा लेता हूँ। तो थोड़ा बहुत म्यूजिक एंड साउंड इफेक्ट्स को एडजस्ट करने के बाद रिजल्ट्स कुछ ऐसे हैं। टाइमलाइंस पर थोड़ा ध्यान रखना ताकि तुम कुछ सीख पाओ।
एक अच्छा वीडियो एडिटर बनने के लिए ज़रूरत पीसी या प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर्स की नहीं बल्कि स्किल्स की होती है, और इन्हीं एडिटिंग स्किल्स को डे बाय डे मैंने इंप्रूव किया है चार सौ से भी ज़्यादा वीडियोस एडिट करके, वो भी सिर्फ एक ही मोबाइल पर। तो ये वीडियो में मैं तुम्हें वो बातें और टेक्निक्स बताऊंगा जिनको मैं अपने एडिट्स में फॉलो करता हूँ और एक ऐसा आउटपुट निकालता हूँ जिस पर तुम्हारे प्यारे कमेंट्स कुछ ऐसे आते हैं। तो रेडी हो जाओ फॉर those secrets जो तुम्हें कोई अपने पेड कोर्स के अंदर भी नहीं बता पाएगा। So this is step to step guide for making your edits like a killer.
Finally your video is ready. Bro, for downloading premium material तुम टेलीग्राम पर आ जाओ, लिंक पिन कमेंट में है। और अगर तुम अपने वीडियोस में high watch time and retention लाना चाहते हो तो algrow की ये सीक्रेट एडिटिंग स्ट्रेटेजी जान लो, जिससे वो लाखों मिलियनों में व्यूज ला रहा है। तो क्लिक करके वीडियो के अंदर आ जाओ, इसी बहाने तुमसे एक मुलाकात और हो जाएगी।